बहुजन समाजवादी पार्टी के एक और विधानसभा चुनाव लड़े प्रत्याशी ने पार्टी छोडी त्योधर के पूर्व विधायक रामगरीब बनवासी ने पिछला चुनाव सिर्माव विधानसभा छेत्र से बस्पा के बैनर्कले लड़ा था जिन्होंने आज मुख मंत्री के हाथों कॉंग्लेस की सदस्ता रहन की बहुजन समाजवादी पार्टी के एक और पूर्व विधायक ने पार्टी की सदस्ता छोड़ी रामगरीब बनवासी त्योतर विधान सभा छेत्र से बहुजद समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक रहे हैं इस वार इनका टिकट काट कर सिर्मोर छेत्र भीजा गया था जहां पर यह भारत्य जनता पार्टी के प्रत्याशी से हार मिली थी यह यहां पर तीसरे नंबर पर थी आज रिवा एयरपोर्ट पहुँचकर प्रदेश के मुख मंत्री कमलाग के हाथों कॉंग्रेश की सदस्तिता ब्रहन की रामगरीब बनवासी ने पत्रकारों से बात्चीत करते हुए कहा बर्तमान में जो देश के हालात हैं जिस तरीके की इस्थितियां हैं उससे कॉंग्रेश पार्टी ही निपट सकती है मैं कॉंग्रेश की रितिनीती से प्रभावित हूँ जनता पाटी की सिकंजे में और वो भारत का जो संब्यधान है उसके उपर जो है भारती जनता पाटी दवाव दे रही हैं खुल करके कहता है और दूसरी बार इस देश में जब तक संब्यधान की सुरुक्षा सुरुक्षित नहीं रहेगा इस देश की जनता और देश के जनता के हक अधिकार और जो सम्प्रताई धर्म हैं उनकी सुरुक्षा नहीं हो सकती है सबसे पहले भारती संब्यधान की सुरुक्षा जरुरी सुरुक्षित रही और देखी बहुजं समाज़ पाटी के संस्थखक मानवर कांसी राम ने ये बात कहा था कि कांग्रेस पार्टी और मेरी पार्टी की विचारधारा एक है और समय आने पर हम एक दूसरे का साथ दे सकते हैं और ले सकते हैं कांसी राम साहब आज नहीं है और ऐसा लग रहा है कि सम्विधान खत्रे में है और ये कांग्रेस पार्टी की जो सम्विधान के सुरक्षा के प्रती नजरिया है मुझे वफादार दिख रही है तो इसलिए हम सम्विधान को बचाने को देश से इसकी हम मदद करेंगे करीब बनवासी जी दिखे क्या आसे निकाला जाए भारती जनता पार्टी को रोकने के लिए पूरे देश के अंदर जो भी सम्विधान को रोकना चाहते हैं वो सब कांग्रेस विचारदारा को आगे बढ़ाना चाहते है तो मतलब कांग्रेस में उनको सामील कर लिया गया है कि भारती जनता पार्टी को रोकने के लिए छोटा दल बड़ा दल सभी दल संपर्दाइक कात्नों को रोकने के लिए हमारे साथ हमरेस की विचार धाराव को भागे बढ़ाने के लिए देश को हिंदू, मुस्लिम, सिक्ष, इसाही के गुल्दस्ते में जोड़ने के लिए सब हमारे साथ है